बताएंगे, डंके की चोट पे खड़े होकर बताएंगे, मस्जिद के पिकल पे खड़े होकर बताएंगे बताएंगे, मस्जिद के खड़े होकर बताएंगे, मेरा नाम है मालीज और आप मुझको देख रहे हैं मेरे यूटूब के चैनल पे आज का जो वीडियो है जो मैं आपके साथ देखना चाहती हूँ, यह है चैनल शाम शर्मा शो, इनका वीडियो है और इस वीडियो में यह बता रहे हैं किस तरीकी से वेस्टर्न कंट्रीज जो है, वो सनातन धरम की प्राक्टिस या हिंदू इसम की प्राक्टिस जो है, उनको इस वीडियो को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मद्दू लिएगा, चलें इस वीडियो को देखते हैं, वेस्टर्न देशों में फेगन यानि नौन-Kristian ideology काफी popular हो रही है, वेलकम हम तुमाइं कम्यूनिटे, अवर्ड इस वीडियो को देखते है और ये कैसे समय पर हो रहा है, जब इंदियन प्राक्टिस जैसे योगा और मेडिशन भी अमेरिका में बहुत पुलर हो रहे हैं, लाखो लोग इने प्राक्टिस कर रहे हैं, और ये बहुत बड़ी इंडुस्री भी बन गई है और ये प्राक्टिस इतनी बड़ी हो गई हैं, कि कई क्रिस्चिन कंसर्वेटिज भी इस बात से बहुत पाराज हैं, वर्शिपिंग पेगन आइडल्स तो ओन गई ट्रइशनलिस्टो नाराज इसलिये हैं, कि नॉन-क्रिस्चिन प्राक्टिस की पॉपलारिटी एकी समय प के बारे में बात करते हैं, क्या वेस्टर्न देशों में क्रिस्चिन प्राक्टिस को और अडॉप्ट कर रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है, वेस्टर्न देशों में रिलिजन का क्या फ्यूचर है, और कैसे इंडिया और खासकर हिंदूइजम के पास एक बड़ी आईए पता करते हैं, तो देखिए वेस्टर्न देशों में पेगनिजम कैसे बढ़ रहा है, इसको समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि पेगनिजम होता क्या है, देखिए जिस तरह लोगों को ये नहीं पता कि पप्पू exactly होता क्या है, उसी तरह से पेगन शब्द क्रिस्चिन के द्वारा इस्तिमाल किया जाता था, उन लोगों को डिस्क्राइब करने के लिए जो लोग क्रिस्चिन आइडियालोजी में नहीं मानते थे, चाहे वो पॉलिथीस्स हों, नेचर वर्शिपर्स हों, या एगनॉस्टिक्स हों, ऐसे लोग जिन करने वालों को अंदभक्त बोलते हैं, या कुछ राइट विंग वाले उन से डिसग्री करने वालों को एंटिनैशनल बोलते हैं, पेगश शब्द का मतलब गाव होता है, और क्रिस्चिन के मताबिक पेगन वो गवार थे, जो क्रिस्चिन आइडियालोजी की विजडम को सम पास नहीं रखते थे, और इसलिए अकॉर्डिंग टू ऑथर कैथरे निक्सी एन हर बुक, अरली क्रिस्चिन ने पेगन कल्चर को पूरी तरह से तहस नहस करना शुरू कर दिया, टेंपल्स को तोड़के, प्रॉमिनेंट इंटलेक्चुल्स, ओथर्स और साइंटिस्ट का कतल करके और लाइब्रिरीज को जला कर, और जब से यॉरॉप में एंशिन पेगन वर्ल्ड का डिस्ट्रक्शन हुआ है, तब से वेस्टन देशों में क्रिस्चियानिटी का बेसिकली एक मनॉपली रही है, लेकिन देखिए आज की स्टोरी में बहुत सारे ट्विस्ट आने इन फैक्ट ये पॉपिलेशन अमेरिका के कैथलिक पॉपिलेशन से सिरफ एक परसेंट कम है, इन फैक्ट जो मिलेनियल जनरेशन है अमेरिका की, वो अमेरिका की हिस्ट्री की पहली जनरेशन है, जिसमें क्रिस्चियन माइनॉरिटी में है, इसी को मद्दे नजर रखते उनका मानना है कि आज के जो western देश हैं वो sex, religious belief, society और family के जो issues हैं उन मामलों में Christianity से कम agree करते हैं और pagan culture से जादा agree करते हैं तो obviously सवाल उठता है कि भई ये कैसे हुआ और यहां आता है हमारा दूसरा twist हमें pure research के numbers देखके शायद लग रहा होगा कि ये कोई नई बात है दीरे दीरे cracks appear हो रहे हैं तार्क एजस के समय पर जब church पूरी की पूरी western दुनिया को control करता था उस समय ऐसी कोई भी speech, ऐसा कोई भी scientific research, ऐसा कोई भी literature, music या art जो church अप्रूव नहीं करता था वो allowed नहीं होता था और जब European देशों में enlightenment आया तो यही speech, यही scientific research, यही economic development और यही art बहुत तेजी से Europe में पहलने लगा और कई historians जैसे Catherine Nixie, Stephen Greenblatt, Peter Gay, Thomas E. Ricks, Andrew Seidel इन सबने काफी insightful research करके दिखाया है कि Greece और Rome जैसी ancient civilizations को discover करने के बाद और इन culture से inspire होने के बाद European enlightenment शुरू होता है Lucretius is on the nature of things is one of the great instances of cultural mobility. Taking it off the shelf and recirculating it, getting it copied and having it begin once again to be read, turned out to have extraordinarily far-reaching consequence. Consequence, what we know as monasteries are religious epicurean communes with a Christian topsoil. The French philosophers who led the European Renaissance, Peter Gay, who is an English historian, he used to call modern pagans these French philosophers. So the cracks that were built in this dam for 300 years, the cracks are so big today that there is a lot of water out there. Today's Westerners are re-paganized today. Why? Because the Christian conservatives are in the societies, they want to put a lot of water in societies. It's the middle of Pride Month and there is a very scary anti-gay, anti-trans obsession on the right across the country right now. There have been several recent incidents where far-right white supremacist groups have targeted LGBTQ people. It's the middle of Pride Month and there is a very scary anti-gay, anti-trans obsession on the right across the country right now. Father Rupiger, is yoga a portal to demonic obsession, possession? Um, it is. It's not a big deal. I'm just doing it with good intentions, it's for fun, but if you're sitting under a yoga teacher, a guru, or somebody that does traditional yoga, you're opening the door to spirit. Yoga, is it demonic? Should Christians participate in it? Listen, it is a door to the demonic realm. Astrology, zodiac signs, people will look to those because they're looking for signs or answers or this or that. They don't want to look in the word of God. If you are involved in terror cards, if you're involved in astrology and signs and Leo and cancer and this and that, you're inviting demons in. Astrology is of the devil and I'll show you why. और Western देशों के जो लोग हैं वो इस तरह की बाधाओं से परिशान हो गया हैं. पिछले कुछ decades में Christian civilization के जो कुछ problems हैं जैसे lack of freedom of belief, lack of freedom of love, lack of freedom of sexuality, वो आज की Western generation के गले नहीं उतर रही. अगर आप आज के Western generation को देखेंगे तो most millennials और Gen Z जो हैं वो gay marriage को support करते हैं, transgender rights को support करते हैं. आज के लोगों को diversity पसंद है, वो unity in diversity ढून रहे हैं और इसलिए वो pagan ideology या non-Christian ideology में इतना interest दिखा रहे हैं. क्योंकि चाहे सनातन धर्म हो या दूसरे देशों की pagan ideologies हों, वो diversity को accept करने के लिए काफी तयार रहते हैं. हिंदूस आपके साथ उतनी ही खुची से holy diwali मनाएंगे. हमने इंडिया में atheist को आर्ती करते हुए भी देखा है. Christianity इतनी आसानी से इस तरह की चीज़े allow नहीं करती. और इसलिए हम देख रहे हैं statistically कि Christians का जो number है वो western देशों में decline कर रहा है. लेकिन रुकिए, ये कहानी अभ यंगर Americans हैं जो Christianity छोड़ रहे हैं. उसमें से सिरफ 10-15% actually atheist बन रहे हैं. वास्ट majority जो लोग हैं वो अभी भी अपने आपको spiritual मानते हैं. और इसलिए अमेरिका का सबसे तेजी से बढ़ता हुआ religious group nuns हैं. ने ने ये वाली nun नहीं. वो लोग जो अपने आपको किसी भी religion से ज आज अमेरिका में. इन फैक 18-22 एज ग्रूप के जो Gen Z हैं उसमें 40% अपने आपको नन मानते हैं. और इसलिए प्यू रिसर्च का ये मानना है कि वो लोग जो अपने आपको नन मानते हैं या किसी भी religion से जुड़े हुए नहीं हैं वो अमेरिका में majority बनने वाले हैं 20-70 तक तो इसका निशकर्ष क्या निकलता है? निशकर्ष ये निकलता है कि लोग organized religion से परेशान हो गये हैं लेकिन religion और spirituality में अभी भी विश्वास रखते हैं. यानि वो इंस्टाग्राम से नफरत नहीं करते, वो इस से नफरत करते हैं. अब मेरे नाम का नोटिफिकेशन में नहीं आएगा. और इग्जाक्टली इसी लिए पेगन फिलोसोफी और पेगन आइडियोलोजी वेस्टन देशों में बहुत तेजी से फैल रही है. इंस्टाग्राम पेगन फिलोसोफी इतनी तेजी से फैल रही है कि अब तो उनका मजाग भी रूने लग गया है. और भले ही वेस्टन देशों के लोग ये रियलाइज ना कर रहे हैं। लेकिन जो पेगनाइजेशन हो रही है उनके देशों की. उसमें सनातन धर्म की प्रैक्टिसेज और सनातन धर्म की आइडियोलोजी सबसे प्रॉमिनेंट है. रोमन फिलोसोफर सिमिकस ने एक बार कहा था कि रम्हांड की मिस्ट्री इतनी बड़ी है कि उसको समझने का सिर्फ एक तरीका नहीं हो सकता. और वेस्टन देशों के जो यंग लोग हैं वो भी अपनी लाइफ को जीने के अलग-अलग डाइवर्स तरीके देखना चाहते हैं. वो प्लूरलिजम को इंब्रेस कर रहे हैं और यही प्लूरलिजम सनातन धर्म सिखाता है. सनातन धर्म कहता है सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे संतु निरामयाह, वसुधैवकुटुम्बकम, एकमसत, विप्राह बहुधा वदंती. इसलिए जो पेगन फिलासोफी होती हैं, वो अलग अलग व्यूपॉइंट्स, अलग अलग तरह की स्पिरिच्वालिटी, अलग अलग तरह के सेक्श्वल ओर्येंटेशन को भी जादा आसानी से एक्सेप्ट कर सकती हैं. इसलिए जो एक तरह के बच्चों के बर्दे पर बुलाया जाता है, क्योंकि उनका जो आशिरवाद है वो बहुत पावरफुल माना जाता है. In fact, पिसले कुम्भ मेले में transgender community को एक अपना special अखाड़ा भी दिया गया था. आप देख सकते हैं कि किर्णर समाज के लोग मुख्यमंत्री होगे अधितनाथ के लिए एक मुकुट भी लेकर के आएं. In an interview, Mohan Bhagwat said, and I'm quoting here, These people also have a right to live. We are bearing in mind that they are also human beings with an inalienable right to live. अब उत्तर प्रदेश में किर्णर यानि transgender को सरकारी सुवधाय मुख्या कराने और उनके कल्यान के लिए एक अलग बोड ही काम करेगा. एक biological एक विदा है उसमें ये लिए प्रदा है और मेरे लिए ये बहुत दुख की बात है कि कुछ ऐसे Hindu groups हैं, जो आज भी gay marriage को oppose करते हैं, जिससे मैं बिल्कुल agree नहीं करता. लेकिन मेरा मानना है कि जिस दिन भारत में gay marriage legalize होगा, सबसे पहले उसके support में Hindu community ही आकर खड़ी होगी. In fact, जो सनातन धर्म की spirituality है, वो western देशों में इस समय बहुत popular है. अगर आप yoga को देखें, तो global yoga industry 90 billion dollars की बन चुकी है. और yoga से जुड़ी हुई जो कपड़े की industry है. वो भी almost 35 million dollars की बन चुकी है US में 2020 में और 2030 होते होते 70 million dollars तक पहुचने वाली है. सिर्फ United States में almost 50,000 yoga studios हैं. 2021 में United States में almost 35 million लोग यानि US की 10% population regularly yoga practice करते हैं. पिछले 12 सालों में yoga practice करने वाले लोगों की तादाथ 63% से बढ़ी है. अगर हम meditation को भी देखें, तो 2021 में US का meditation market 1.86 billion dollars का था और 2025 तक 2.5 billion dollars तक पहुचने वाला है. US में almost 2500 meditation studios हैं. वेस्टन देशों में meditation और योगा इतनी तेजी से ग्रोग कर रहा है कि हिंटनबर्ग भी सोच रहा होगा कि इस पे अडानी की लगता है एक रिपोर्ट नी पड़ेगी. इंफाक, meditation इस समय वेस्टन देशों में कुल्य बहुत सिग्निफिकंट है. अमेरिका के Silicon Valley में meditation बहुत पॉपिलर है. अमेरिका में top 100 jobs में से 10th number आता है योगा टीचर और इंस्ट्रक्टर का और महां पर योगा टीचर की average salary होती है 62,000 डॉलर यानी लग बग 42,000,000 रुपे और योगा एक ऐसी इंडस्ट्री है जो दुनिया में फोर्थ सबसे फास्टेस्ट ग्रो हो रही है. I absolutely love doing yoga throughout this entire month. I saw so many benefits. Western देशों में anxiety, depression और post-traumatic stress disorder जैसी problems को solve करने के लिए meditation का इस्तिमाल बहुत हो रहा है. What you may not know is 20% of these veterans have PTSD, post-traumatic stress disorder. Intrigued by my progress, I decided to do some research on PTSD and meditation and found several recent medical studies confirming what my heart already knew. Meditation lowers stress and anxiety levels, improves immune function, and lowers heart rate and blood pressure. It turns out that meditation generally makes people feel more positively, it helps diminish anxiety. So with that group, they use mindfulness-based cognitive therapy. They found that it cut the rate of relapse, of having depression again, by 50%. One other reason is that why in the future the pagan philosophy and sanatan dharma philosophies are more popular in Western countries, and that is psychedelics. patients who have claims of insight, viewing themselves from a radically different perspective, from a different lens, and based on animal research, there also seems like there may be increased neuroplasticity in the system, so that in the days following the psychedelic experience, people are more primed to learn new things. जिन लोगों ने साइकेडेलिक्स को experience किया है, उन्होंने अक्सर वैसे ही experiences describe किये हैं, जिस तरह की experiences योगीस को आते हैं. उन्होंने कहा है कि उन्होंने एक overwhelming sense of love towards the universe experience किया है, जिसको योगा में सच्चिदानन्द बोला जाता है. An overwhelming feeling of interconnectedness. वो अपनी thinking में कम rigid होते हैं और काफी open बनते हैं. जो कि Abrahamic नहीं बलकि एक dharmic तरीका है सोचने का. और psychedelics जो हैं वो अमेरिका के एक state में already legal कर दिये गए हैं. और मुझे लगता है कि अगले 10 सालों में और भी कई states में legalize होने वाले हैं. psychedelics के साथ एक issue है कि आपके जो mystical experiences होते हैं वो uncontrollable होते हैं. बहुत inconsistent होते हैं. लेकिन योगा के साथ जो आपके spiritual और mystical experiences होते हैं वो inconsistent नहीं होते हैं. उसको आप बड़े आराम से control कर सकते हैं. और आपका दिमाग भी एक बहुत calm state में होता है. तो सनातन धर्म, योगा और meditation वो psychedelics से जादा reliable हैं meaningful spiritual experiences होने के लिए. तो इतनी information देखके आप सोच रहोंगे कि ठीक है फिर तो पक्का हो गया है कि pagan philosophy जो है वो western देशों में Christianity को replace करने वाली है. लेकिन यहां आता है हमारा एक और twist. अगर हम current trends को देखें तो देखकर ये लगता है कि Christianity को pagan philosophy या सनातन धर्म नह रहा है. देखिए wokism एक far left ideology है जो की critical race theory से आती है. जो मानती है कि दुनिया में सिरफ दो तरह के लोग हैं एक oppressor और दूसरा oppressed. यानी believer और non-believer. और जो लोग oppressed माने जाते हैं उनकी duty है कि oppressors का पूरी तरह से विनाश कर दिया जाए. तो wokism अगर आप देखें तो एक तरह स left wing root है. जिस तरह से early Christians ने pagan culture को पूरी तरह से destroy किया था. उसी तरह से wokism भी western civilization को पूरी तरह से नेस्तनाबूत करना चाहती है. अगर आप Abrahamic religions और wokism को compare भी करेंगे तो काफी similarities है. Christianity में जैसे original sin का concept होता है. कि सभी लोग एक original sin के साथ पैदा होते हैं. जैसे प्सक्राइटाइश की ब्रॉब में जैसे नेतर हैं जैसे पाद आप एक हुडित जोड़ता हैं. बनाना जरूरी है तो बेसिकली वोकिजम जो है वो वेस्टन सिविलाइजेशन को पूरी तरह से खटम करके एक रेवलूशन करके एक नया सिविलाइजेशन बनाना चाहते हैं उसी तरह से इंडिया में भी Indian civilization और सनातन धर्म को पूरी तरह से खतम करके एक revolution करके एक नया civilization बनाना चाते हैं लेकिन हमने अक्सर notice किया है चाहे एरान का इस्लामिक revolution हो Russian revolution हो या फिर French revolution हो अक्सर revolution के बाद जो civilization आती है वो पुरानी civilization से भी कहीं ज़ादा खराब होती है बहुत बात करते हैं कि ऐसे situation में जब Christianity declines कर रही है ऐसे देशों में वो किजम भड़ रहा है महां सनातन धर्म जैसी pagan ideologies क्या कर सकती है लेकिन सबसे पहले तो हम Christian civilization को खतम करने को support नहीं कर रहे हैं अगर आप दूसरे religions को respect करने को तयार हैं अगर आप जबरदती दूसरे लोगों को convert नहीं कर रहे हैं तो हमें आपसे कोई problem नहीं है लेकिन unfortunately क्योंकि Christianity western देशों में decline कर रही है तो Christians जो हैं वो एजिया में आ रहे हैं इंडिया जैसे देशों में आ रहे हैं और बहुत सारे पैसे खर्च कर रहे हैं लोगों को convert करने के लिए तो इसलिए मैं भी मानता हूँ कि इंडिया को और सनातन धर्म को उनके घर में घुसके उनके लोगों को convert करना शुरू करना चाहिए सनातन धर्म को भी Christianity और इस्लाम की तरह एक converting religion बनना जरूरी है एक और रिजός के सनातन धर्म को Western देशों में action ले लेक्ट चाहिए और पेगन मुव्मेंट की लीडरश्शित लेनी चाहिए क्योंकि अगर सनातन धर्म और भारत ये लीडर्शिप नहीं ले तो Western देशों ने ऋर्डी दिखाया रहे कि वो सनातन धर्म के बेस्स प्रेक्टिसेज को अप्रोपिए करके डाइजस्ट करके सानातन धर्न से अलग करने को तयार हैं जो किताबें लिख रहे हैं आठिकल्स लिख रहे हैं जो योगा को meditation को सनातन धर्म से पूरी तरह से अलग कर रहे हैं तो in conclusion मेरा ये मानना है कि जो trends हम इस समय पर western देशों में देख रहे हैं वहाँ पर इंडिया के पास खास कर सनातन धर्म के पास एक बहुत बड़ी opportunity है क्योंकि western देशों में ऐसे बहुत सारे लोग हैं क्योंकि अगर Christianity और Islam इंडिया में आकर लोगों को convert करना चाहते हैं तो इंडिया को भी उनके देशों में जाकर सनातन धर्म को पहलाना चाहिए और इस समय इंडिया के पास perfect मौका है और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या आपको लगता है कि western देशों में paganization बढ़ रही है क्या आपको लगता है कि western देशों में सनातन धर्म जैसे cultures grow कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं सनातन धर्म के gurus को क्या steps लेने चाहिए नीचे comment section मुझे जरूर बताए Oh my god that was an amazing video वीडियो मुझे बड़ा पसंद आया जैसरी कि सेनों में बनाया बड़ा informative वीडियो था I have a lot to say about this video क्योंकि आपको पता है कि मैं खुद religion पे काफी बात करती हूं मैं खुद किसी religion को follow नहीं करती हूं और में एक journey ही रही है from Islam to Christianity to spirituality to अब जो है मैं agnostic हूँ I mean मैं अपने बारे में थोड़ी देर में बात करूंगी मगर let's just say पहला पॉइंट जो नहीं का कि Western countries में Christianity decline पे है हां ये तो है Christianity decline पे है जिया अधर जो आज की generation है वो किसी religion पे honestly believe नहीं रखती है this is a truth this is a reality I mean हम लोग space में चले गए हैं आपकी 1400 साल पहले और दूसरी जितने भी कितने कितने सालों पहले की जो religion है that God doesn't make sense to these kids anymore तो वो छोड़ते जा रहे हैं तो क्या लोग spirituality के पीछे जा रहे हैं हाँ यहां पर fashions चलते हैं मैं देखती हूँ कि यहां पर Western countries में एक fashions चलता है glasses पे वो चल रहा होता है यहां एक अभी trend हुआ अधा जहां पर mike को ले के बैठे होते हूं यह खर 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 आभास करते हैं यह different trends start होते हैं और फिर उसको companies जो है वो उठा लेती है इसी तरह से yoga जो है यहां पर लेकर आया गया जिस सरह से आप लोग लेकर आये और Westerners देख गोरों ने उसको देखा और उसका तमाल करना शिर्क है उन्हें को हम इसको market कैसे कर सकते हैं इससे पैसे कैसे कमा सकते हैं और उन्हों ने आपकी चीज़ को actually kidnap करके उससे गोरे ज़्यादा पैसे कमा रहें यहां पर इससे ज़्यादा आपके योगा फर मी इस नॉट ए रिलिजिस तिंग मैं उसको एक रिलिजिन के हिसाब से नहीं मानती हूँ योगा मेरे लिए एक exercise है मुझे यह पता है कि मेरी body को exercise की जरूरत है इसके मैं ट्रेडमिल पे वाकिंग करूँ या मैं योगा करूँ योगा मुझे ज्यादा रिलाक्स करता है योगा आपके दिमाग के लिए भी बेटर है meditation को भी मैं as an exercise लेती हूँ क्यों आपके दिमाग की exercise है उसको मैं as a religion कि टी उसको मैं as a religion नहीं लेती हूँ as a religion ये ले सकते हैं you should meditate every day क्योंकि आपके दिमाग के लिए बितर है पांच दिन जिस तना से लोग पांच वक की नमाजे पढ़ते हैं इस तना से गर पांच वक का मैं बैट की meditation करूँ you know for 10-15 minutes मेरा दिमाग जोए जादा बेतर होगा और इतनी हैं पागलों के पागलों इदरा नहीं फिरूंगी so the whole point that I'm trying to say कि यहाँ पर कफी सारी चीज़ें हैं जिनको maybe शाम जी जोए वो उनको religion से connect कर रहे थे या याने pagan practices से वो कर रहे थे मगर I don't think कि जो लोग इसको practice कर रहे हैं उनके दिमाग में यह चीज़ है इन लोगों को यह पता है कि इसके health के benefits हैं आपको mental benefits होते हैं आपके stress anxiety दूर होती है these are those practices हाँ यह चीज़ अलग है कि यह चीज़ आपके माँ से आई आपने start किया yoga वगरा you should claim that हाँ यह अलग चीज़ है कि अगर आप इसको claim नहीं करेंगे तो गोरे तो opportunity के लिए बैठे हुए वो आपकी चीज़ उठाएंगे वो उसको market करेंगे उसको अपनी brand बनाएंगे और पिर उससे पैसे कमाएंगे that is capitalism for you तो जरूर उसको claim कीजे दूसरी बात इनोंने जो transgender के उपर की and again he mentioned कि हमारे सनातन धरम में बहुत सारी acceptance है and I don't know मैं कभी इंडिया में रही नहीं हूँ तो मैं इंडिया के उपर बात नहीं कर सकती हूँ मैं यहाँ पे Pakistan you know western countries के उपर बात कर सकती हूँ so transgender के इनोंने जो बात की है so that is amazing to see कि India ने transgenders के लिए इसारे rights start की है Pakistan ने भी कोशिश की है चंद bills pass करने के लिए transgender के लिए मगर let me clear something on that कि transgenders और जो hermaphrodial acts होते हैं वो दो अलग चीज़ें आपको अलग करना पड़ेगा है क्योंकि एक वो लोग होते हैं जो naturally जो पैदा होते हैं तो उनके अंदर दोनो जिन्स होते हैं दोनो सेक्स होते हैं male भी और female दोनो parts होते हैं या तो you know कुछ ना कुछ abnormality होती है उनको हम के निर आपके उसमें बोलते हैं हमारी तरफ उनको हीजड़ा बोला जाता है you know तो मैं वो वर्ड लेना नहीं चाती हूँ मगर इनको यही बोला जाता था आजकल transgender जो है वो यह नहीं है उनका मतलब यह होता है कि आप एक मैं आज लड़की हूँ और कल मैं जो हूँ लड़का बन जाओंगी तो मैं ट्रांस्वर्ण कर जाओंगी एक जंडर से दूसरे जंडर में तो मैं बन जाओंगी ट्रांस्वर्ण तो इसी तरह से यहां पर वो बहुत हो रही है आजकल चीज के मर्द जो हैं वो कह रहे हैं के हम औरतें बनना चाह रहे हैं औरतें जो हैं वो कहते हैं with two separate genders right उनके natural deformity होती है in their body तो ये transgender की जो चीज है इसको मैं थोड़ा सा clear करना चाह रही थी कि ये नो फिर वोगिजम की जो बात की है और उसमें भी आ जाता है कि आजकल ये वोगिजम के उस पे भी उस हो रहा है और मेरा ही हमेशे से ये कहना देखे है आपको इंसान होना चाहिए आपको सारे human rights मजने चाहिए कि इंसान होने के नाते ड़सने मैंटर अप औरत हो, मर्द हो, transgender हो कुछ भी हो और ये भी नहीं परवा आप किस religion को follow करते हो किस रंग के हो आपने क्या follow करना है बस दूसरे के ओपर वो चीज़ नहीं थोगे है और अगर दूसरे के ओपर वो force नहीं करें और अगर दूसरा follow नहीं करता तो बस तो यह नहीं करें मैं तुम को जान से मार दूँगा बस यह ideology, यह ideology wokism में भी चल रही है और यह ideology हम चंद रिलिजिन्स में भी देखते हैं जिम, you know, mostly Islam के followers में देखते हैं जो के इतम से भड़क जाते हैं और कहते हैं हम तुम को मार देंगे You know, you don't see that how much happening with Christianity these days इतना आपको Hinduism में नहीं दिख रहा होता है कि लोगोड के बोल रहोते हैं आपको मार देंगे, आपने ये बोल दिया हो दी जादा तर आपको जो है, मुसल्मान ही मिलेंगे जो जाकर blasphemy के नाम पे मार देते हैं लिंचिंग कर देते हैं या अटैक करते हैं एक और चीज़ जो उनने कही जो हिदे हैं अगर आप जाओगे इंडिया और जाके माँ पर conversions कर रहे होगे तो I think it's a fair game कि at least Indians को ये तो करना चाहिए कि जो उनकी practices है I think it's just fair कि जो उनकी practices है उनको जो है at least recognize किया जाए कि ये Indian practices है ये हमारी practices है इसको आप लोग उने hijack कर लिया है और आप इससे पैसे कमा रहे है at least इतना तो करना चाहिए I would agree with that लोगों को दूसरे धरम में या दूसरे रिलिजिन में convert करने पे I personally don't agree with it लोगों को छोड़ देना चाहिए जिसका जो दिल कर रहा है वो उस रिलिजिन को फॉलो करे उस आइडियोलोजी को फॉलो करे as long as आप एक अच्छे इंसान बन के रहें as long as आप उस आइडियोलोजी के पीछे जाकर किसी की जान नहीं ले लो I could care less कि आप सेंटा क्लॉस पर बिलीज करते हो ठीक है ना मैं अपना ये clear करना चाहिए but anyways yoga is my favorite मैं खोद yoga करती हूँ and I love it और मैं उसको सिर्फ exercise की तरह भी देखती हूँ कि मुझे जो है relax कर देती है and if you talk about spirituality या मेरे से आप बात करते हैं you know mindset in जीजों पर so I do believe in all those things mindset आपका matter करता है positive रहना आपका better you know it all matters क्योंकि जब मैंने देखा ही कि मेरा mind positive होता है मैं positive सोचती हूँ और मैं एक goal अपने पास रखती हूँ mindset बना के चलती हूँ तो मैं उस पर मेहनत भी ज़्यादा करती हूँ फिर उसका result भी ऐसा ही हाता है anyways guys मुझको comment section में ज़रूर बताइगा कि आज का video आपको कैसा लगा और जाने से पहले इस channel को subscribe इस video को like और अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेर करना मत दूलिएगा जैसे कि आप जानते हैं हमारे जादा दर videos को demonetize कर दिया जाता है मगर अब आप हमको support कर सकते हैं through becoming a member on YouTube Patreon and OnlyFans उसके साथ साथ आप PayPal, Super Thanks, Super Chat और Buy Me A Coffee के through भी हमारी support कर सकते हैं Anyways guys, आज के वीडियो के लिए इतना ही था, मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, Bye इस वीडियो को like, share और चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा इस काम को आगे भढ़ानी और awareness पहलाने के लिए मुझे आप लोगों की support की जरूरत है आप Patreon, OnlyFans या Simply PayPal के धरूर support कर सकते हैं Link आपको description में मिल जाएंगे आपकी support मेरे लिए बहुत माइने रखती है